हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ आपका दोस्ट कपिलत दोस्ट आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इगनो 2024 जनरी सेशन की अड्मिशन के बारे में तो अगर आप जनरी 2024 सेशन इगनो में अड्मिशन लेने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत important होने वाली है एक भी point को skip मित कीजेगा क्योंकि अगर आप admission लेने वाले हैं यहाँ पर मैं आपको सारा बताने वाला हूँ कि आपको कौन-कौन सी चीज़ों को ध्यान रखना है और क्या documents आपके चाहिए होंगे और और भी क्या eligibility होगी और admission confirm कैसे होगी आपको complete detail यहाँ पर बताने वाला हूँ तो अगर आप admission लेने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपकी बहुत ज़्यदा help करने वाली है तो चलिए भी ज़्यदा time ला दे तो ये computer की screen पर चलते हैं जहां से मैं आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ तो वहां से आप खुद भी बाद में से read कर लेना तो चलिए भी detail में चीज़ों को समझते हैं और जानते हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं इगनो युनिवर्सिटी है क्या ठीक है तो यह इगनो की official website है तो अगर आप online यहाँ पर distance study करना चाते हैं इंद्रागान्दी National Open University यह है इगनो की full form ठीक है तो यहाँ से आप admission ले सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे courses आपको मिलते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं तो यहाँ पर तो यहाँ पर टू टाइमस एडमेशन होती है इगनो में एक साल में तो एक होती है दिखिए जून जुलाई को जो अभी हो चुकी है जिसके बारे में मैंने आपको बहुत सारी वीडियोस पहले दी थी और अभी देखिए यहाँ पर होने वाली है January सेशन के लिए पहले वी ती जुलाई सेशन के लिए अब हमारी January 2024 सेशन के लिए admission स्टार्ट होने वाली है तो question यहाँ पर आ रहा है कि कभ यह admission स्टार्ट होगी और कब तक चलेगी ठीक है वो मैं आगे आपको और चीज़ने क्लियर करूँगा मतलब भी अपर स्टार्टिंग की बात करें तो देसंबर से यहाँ पर इसकी अडमिशन स्टार्ट होने वाली है ठीक है यह चीज़ क्लियर होगी कि एक साल में दो बार अडमिशन होती है इगनो इनिवर्स्टी में तो इसके बाद यहाँ पर देखिए फॉर्ट जुलाई सेशन जैसे यहाँ पर मैंचन्ड है कि एडमिशन देज जो होती है जून टू सब्टेंबर यह एडमिशन देज मतलब कि जून से स्टार्ट होगा सब्टेंबर एडमिशन तक यहाँ पर एक्स्टेंड होती रहती है और यहाँ पर जो जैनुरी सेशन में है इसमें देखिए जिसंबर से लेकर एप्रेल और मई तक मैं दो कि एक्स्टेंड होती रहती है ठीक है तो what are documents required for IGNO admission and need to submit these documents offline? तो इस point में देखे हम cover करने वाले हैं कि आपको कौन से documents ताहिए होगे जब आप IGNO में admission लने वाले हैं और क्या उन documents को आपको offline submit करना है ये भी बहुत ज़्यादा comment आता है ठीक है बाद में तो यहाँ पर देखे सबसे पहले documents किया चाहिए आपकी passport size photograph ठीक है उसके बाद आपका identity proof हो गया academic मतलब कि आपका जो भी education certificate होगे वो चाहिए होगे ठीक है bus certificate और उसके बाद यहाँ पर आपका cash certificate अगर आप आगे scholarship के लिए apply करने वाले हैं तो scholarship के लिए मैंने video dedicated बनाई हो लिंक उसका भी एक पोडिक्षिश में मिल जाएगा वो भी एक बार watch कर लेना आप ठीक है कुछ आपके documents होंगे इनके scanned आपको अपने पास्ट करें और education document कौन से जैसे माल लीजिए आप PG course में अडविशन ले रहे हैं तो उसमें provisional certificate वो चला सकते हैं जो college की और से मिलता है यह भी point आपको आगे पता चलेगा तो यह हमारा second point clear हो गया यह documents नहीं और कहीं पर भी offline submit नहीं करने है अब यहाँ पर अगर आप इसके बारे में detail में वीडियो और देखने जाते हैं documents के बारे में तो यहाँ पर आपको link मिलेगा कि sir हमने यहाँ पर इगनो को बहुत सारी mails की बहुत सारी calls की हमें कोई reply नहीं आ रहा है मारी admission confirm नहीं हो रही है तीन महीने चार महीने इतने time बाद भी confirmation होती है तो यहाँ पर मैं आपको एक और alternative बता देता हूं साथ में ही वीडियो में जो आपके लिए helpful रहेगा देखिए इगनो में क्या होता है आपके चीज़ा नहीं मिलती है प्लस आपको placement का support नहीं मिलता है लेकिन अगर आप visit करेंगे देखिए collegevidya.com पर यहाँ पर आपको 75 प्लस अपरूवड यूजी से अपरूवड यूणिवरस्टी है जिन में आप admission ले सकते हैं यहाँ पर आपको placement के assistance मिलती है अगर आप एकदम से fees नहीं जे सकते हैं आपको EMIS की facility मिलती है और आप job करते हुए साथ में online study भी कर सकते है आपको यहाँ पर क्या करना है जैसे यहाँ से भी आप जैसे इगनोव अला उन्युवस्टी है यहाँ पर आपको बहुत सरी उन्युवस्टी मिलेंगे उनमें compare कर सकते है और यहाँ पर भी admission ले सकते हैं आपको करना है जिस भी course में यूजी है PG में admission लें चाते है उस पर click क कीजिए देन उसके बाद देखिए आपके सामने कुछ information फिल करनी है उसको फिल करने के बाद find best university पर click कीजिए देन 8 simple questions आएंगे इनको select टरने पर आपके सामने उनके basis पर universities आ जाएंगी देखिए बहुत सरी universities होगी उनके आपको fees भी दखाई दे रही है अब अगर आप यह क्या है student की choice क्या है सबसे नीचे जाएंगे EMS की facility आपको बताई जाएगी तो इस तरीके से आपको free of cost यहां से आप colleges को compare कर सकते हैं और सभी colleges देखिए LPU का नेम आपने सुना है MET का नेम आपने सुना है बहुत सारी universities अच्छी अच्छी आपको यहां पर मिल रही है ठीक ह इसको option में रहा है और सबसे बड़ी बार dedicated counselor यहां पर आपको ऐसा नहीं कि आपकी कॉल नीपिक करेगा आपकी mail कर अपको first day से एक counselor मिलेगा जो आपको सारी चीज़ें guide करेगा admission से लेकर आपकी degree खतम होने के बार placement assistance तक ठीक है तो यहां पर आप talk to expert करके बहुत से चीज़े आपको मिलने वाली है तो आप इस पर visit कर सकते हैं इसका भी link manager decision में डाल दूँगा तो चलिए भी वापिस बात करते हैं इगनो के बारे में यह तो मैंने आपको साथ में एक informative चीज़ बता दिया अगर आप इगनो के सोच रहे हैं तो एक बार college जिद्या को जाकर भी नीचे visit कीजिए अपनी information को fill कीजिए वहाँ पर भी आपको suggestion अच्छा मिल जाएगा वहाँ से आप suggestion ले सकते हैं और वहाँ पर admission तो ले ही सकते हैं ठीक है यहाँ पर देखिए अब admission confirm होने कितना time लगया देखिए after successfully submitting the igno admission application तो यहाँ पर अगर आपने सभी documents यहाँ पर डाले कि पहले तो आपकी mails हैं उसका reply नहीं है क्योंकि load बहुत जाता होता है website पर तो यहाँ पर लेकिन कई बार यह गलती होती है कि हम यहाँ पर final यह की mark sheet ही वैसे upload कर देते हैं कई लोगों के admission ऐसे अप्रूव होती हुई भी मैंने देखिए लेकिन इसमें रिस्क होता है क्यो अब देखिए documents uploaded from mobile not scanned from printer बलो कि quality issue आ जाता है तो देखिए जैसे मैंने आपको कहा कि आपको offline कहीं पर भी जाके submit नहीं करने है document तो यहाँ पर जो भी आप document upload करते हैं वो उसका print लिया जाता है यहां फिर उसको clearly देखा जाता है तो अगर आप mobile से वैसे photo click करके उसके डाल र रहे हो तो उसकी quality इची नहीं है कि जब वो print करेंगे quality नहीं निकलेगी वहां से readable नहीं होगा तो time लग जाता है वो आपका फिर pending में चला जाता है वो next file देखेंगे जो यहां पर clearly होगा तो आपको कोशी यह करनी है जब भी आप admission लेने वाले कोशिश नहीं करना यह है कि क अपना pending work कह सकते हैं वो चीज़े होती है ठीक है लेकिन यह आपकी और से आपकी end से आपको यह वाली गलती नहीं करनी है इसकी वज़ा से बहुत सारी लोगों की admission confirmation में देरी होती है ठीक है यह चीज़ क्लियर होगी then आगे बात करते हैं कि study material के बारे में इसके बारे में ब लिन के आपको मिल जाएगा यहाँ पर क्लिक करेंगे आप उस पर पहुंच जाएंगे ठीक है लेकिन जब मैं यहाँ पर इसकी वीडियो बनाता हूं जब भी मैं every year बनाता हूं कि कैसे अटमिशन नहीं नहीं उसमें मैं बताता हूं clearly कि कैसे आपको printed को चूज करना है आपको पता चल जाए ठीक है और यहाँ पर दिखिए printed study material का अब आने में कितना time लगेगा यह तो depend करता है कि आपकी location क्या है अगर आप city area से हो तो आपका जल्दी आ सकता है अगर आप थोड़ा backward area से रहते हो तो वहां पर आपको time जादा भी लग सकता है तो बहुत सरे students को इसमें time भी लगा है दो महीने भी लग जाते हैं कई बार तो students परिशान भी हो जाते हैं लेकिन सब कुछ सच सच बता रहा हूं मैं ऐसा नहीं है कि मैं क्योंकि वीडियो को sponsor नहीं है कि मैं इगनो को promote कर रहा हूं ऐसा नहीं है ठीक है तो मैं आपको सारी चीजें सच बता र करने का मदलब यहां पर option आलेगा तो यहां पर उसको आप डाउलोड कर सकते हैं बाकि इसके बारे में detail में देखना है कि कैसे digitally आपको form में मिलेगा तो इस वीडियो पर चले जाईएगा यहां पर आप यह भी डाउट के लिए कर दीजे यह वीडियो मैंने क्यों बनाई है ताकि जो आपके question admission लेने के बाद mind में आएंगे और फिर आप सोचेंगे कि यार मैंने क्या किया अब मुझे क्या करना चाहिए वो आपको सारी इसे मैंने पहले ही बताने के लिए ये वीडियो आपके लिए बनाई है तो अगर आपको कोई और friend भी admission लेने वाला है तो एक इसकी क्या होती है क्या सारी चीज़े होती है तो यहां पर आपके से टरुके से टर्मेंट examination चलते हैं तो यहां पर जैसे पॉइंट में रीड करें तो दो बार एक साल में होते हैं एक जून में एक दिसम्बर में ये मैं आपको बता दिया कि सेशन वालोंके कब होंगे और It is theory exam based on paper and pen, ठीक है, paper and pen आपको paper होता है, theory exam होता है, then उसके बाद time duration कितनी होती है, two to three hours आपको मिलते है, based on course code की आपका कौन सा course है, and refer top of question paper for exact time duration, मुलब भी वो आपको question paper ही पता चलेगा, ठीक है, या approximately मैंने आपको बता दिया, and weightage of term and examination कितनी होती है, 70% होती है, बाकि 30% आप जो assignment बनाते हैं, उसकी की जाती है, ठीक है, assignment के बार में आपको यहाँ पर वीडियोस मिलती रहेंगी, तो उसकी भी आपको attention नहीं लेनी है, both these components is calculated to get exact percentage for the course code, तो इन दोनों को मिला कर ही exact percentage निकाली जाती है, तो उसके बाद, hall ticket is generated generally one week before the commencement of exam, मतलब कि जब आपका exam होने वाला होता है, तो उससे एक week पहले आपको क्या दी जाती है, hall ticket आपको provide करवा दी जाती है, तो यहाँ पर उसके बाद, student must need to carry the hall ticket print out and ignore ID card to appear for ignore exam, तो जब आप exam देने के लिए जाएंगे, तब आपके बास देखिए, आपको hall ticket का print out and ignore ID card आपका आपके पहास होना चाहिए, जैन उसके बाद, exam date sheet और time table, यह आपको कम मिलता है, देखिए, university की website आपको मल जाता है, जैसे आपके देखिए, exam form submission link open हो जाता है और activate हो जाता है, ठीक है, और यहाँ पर 99.99 chance होते हैं, जो आपको date sheet दी जारी है, university की और से, वो final है, लेकिन कई बार कुछ reasons की बज़ा से, इसको hall ticket पर final mention किया जाता है, तो और यहाँ पर any student who fails in some papers and you need to apply again in next term exam, तो यहाँ पर दीखिए, exam fees जब एक बार pay कर दिया है, वो non refundable आपकी रहेगी and आपकी carry forward नहीं की जाएगी next cycle के लिए, तो वो आपको क्या करना पड़ेगा, दुबारा सिर एक्जाम में appear होने के लिए, आपको फिर से fees को pay करना है, तो revise exam fee कितनी रहने विले per cost, 200 rupees, ठीक है, यह आपकी revise exam fees रहने वाली है, तो यह मैंने आपको दीखे कुछ main questions, जो hall students के candidates के mind में आते हैं, और जब भी मैं admission के related video बनाता हूं, तो उसके बाद मुझे आपर यह comment आते हैं, कि यह सारी जो questions है, यह सारे comments आते हैं, तो मैंने कोशिश की है, अब मैं एक ही video में इन सभी का answer दे दूँ, तो अगर आपके लिए video help रही है, आपको सारी जिनों के सामझ आ गई है, तो उससे एक बार like जरू कर दे हैं, वीडियो को जिससे हमें motivation लेगी, हम आप जैसे सभी students के लिए, ऐसी और भी videos को find करके सभी topics को last आगे, और अगर आपके कोई query अब भी है, आपके mind में है, तो उसी भी आप comment section में comment कीजेगा, majority basis हम फिर से एक video बनाएंगे, जिसमें हम dedicated questions के answer देंगे, ठीक है, बाकि करने के लिए tips and tricks में यहाँ पर आपको बताता रहता हूँ, तो दोस्तों, ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे साथ जुड़ जाईए, और अपने carrier को आगे बढ़ाने में लीजिए हमसे help, तो दोस्तों चलिए अब जल्दी मिलेंगे, ऐसी और भी कई नहीं valuable videos के साथ, तो दबता के लिए आप सभी को अल्विदाव